परिचाय रहुल, आज भारत चीतेगा हाँ, भारत ही चीतेगा पिताजी रन्रेट का ग्राफ देखो भारत वेस्ट इंडीज से उपर है पिताजी, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि यह ग्राफ क्या दर्शा रहा है बेटा, मोलता यह X अक्ष और Y अक्ष को दर्शा रहा है जिसमें ओवर के हिसाब से रन्रेट दिया है ठीक है, क्या आप मुझे इसके बारे में और ज्यादा बताएंगे? हाँ, क्यों नहीं, निश्चित रूप से इस पार्ट में आप निर्देशांक जयमिती की अवधारणाओं के बारे में जानेंगे उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे दो निर्देशांकों के बीच की दूरी को ग्याद करना रेखा खंड को अनुपात में विभाजित करना त्रिभुच का क्षित्रफल निकालना जिसके शीर्ष दिये हो दूरी सूत्र जब दो बिंदूओं के निर्देशांक पता हो तो हम उनके बीच की दूरी ग्यात कर सकते हैं जैसा की चित्र में दिखाया गया है कल्प ना कीजिए कि दो बिंदू A और B है एक समकोन त्रिभुच बनाने के लिए हम A और B से जाती हुई एक रेखा खीच सकते हैं अब पाइधा गौरस प्रमय के प्रयोग से हम प्राप्त करते हैं A वर्ग जमा B वर्ग बराबर C वर्ग अब A और B बिंदूओं को चिन्हित करते हैं X A का आर्थ है बिंदू A का X निर्देशांग Y A का आर्थ है बिंदू A का Y निर्देशांग 36 दूरी A X A घटा X B है और्थवा धर दूरी B Y A घटा Y B है अता अब हम समीकरण को C के लिए हल कर सकते हैं जोकी दोनों बिंदूओं के बीच की दूरी है यह होगा C वर्ग बराबर A वर्ग जमा B वर्ग अब A और B का मान रखने पर हमें प्राप्त होता है C वर्ग बराबर X A घटा X B का वर्ग जमा Y A घटा Y B का वर्ग अंतिम परिणाम है C बराबर X A घटा X B का वर्ग जमा Y A घटा Y B वर्ग का वर्गमूल उधारण चित्र में दिखाए गए बिंदुओं के बीच की दूरी को ग्यात करें हल दूरी सूत्र के द्वारा सी बराबर एक्स ए घटा एक्स बी का वर्ग जमा वाई ए घटा वाई बी का वर्ग का वर्ग मूल अथा इस समिकरण को हल करने पर हमें सी बराबर ग्यारा दशमलव छह छह प्राप्थ होगा एक्स और वाई के बीच संबंद ग्यात करें जहां बिंदु एक्स वाई बिंदुओं छे दो और आठ चार से सम्दूरस्थ हों हल हम मान लेते हैं कि पी एक्स वाई बिंदु ए छे दो और बी आठ चार से सम्दूरस्थ है प्रश्न के अनुसार ए पी बराबर है बी पी के इसलिए ए पी का वर्ग बराबर होगा बी पी वर्ग के अता नीचे दिये गए समिकरण को हल करने पर हमें एक्स जमावाई बराबर दस प्राप्थ होगा विभाजन सोत्र विभाजन सोत्र बिंदू पी एक्स वाई जो बिंदू ओं ए एक्स एक वाई एक और बी एक्स दो वाई दो को मिलाने वाले रेका खंड को आंतरिक रूप से एम एक एम दो के अनुपात में विभाजित करता है उसके निर्देशांक हैं इसका ग्राफिये निरूपन नीचे दिये चित्र में देख सकते हैं विशिष्ट स्थिती रेका खंड का मध्ध बिंदू रेका खंड को एक बटे एक के अनुपात में विभाजित करता है इसलिए बिंदूँ A, X1, Y1 और B, X2, Y2 के योग के मध्ध बिंदू P के निर्देशांक हैं X1 जमा X2 बटे 2 Y1 जमा Y2 बटे 2 उधारण बिंदू A, रिण 5, 8 और B, एक, रिण 7 को मिलाने वाले रेखा खंड को बिंदू, रिण 3, 2, किस अनुपात में विभाजित करेगा? हल मान लेते हैं अनुपात के बटे एक है, विभाजन सूत्र के अनुसार रिण 3, 2, बराबर के, रिण 5, बटे के जमा एक, रिण 7 के जमा आट, बटे के जमा एक, इसलिए, तिसलिए3 बराबर के, रिन 5, बटे, के जमा एक, रिन 3 गुणन, के जमा एक, बराबर के रिन 5, रिन 3 के, रिन 3 बराबर के रिन 5, रिन 3K, रिन K बराबर रिन 5 जमा 3, रिन 4K बराबर रिन 2, K बराबर 1 बटे 2 के अता अनुपाद K अनुपाद 1 बराबर 1 अनुपाद 2 हुआ. त्रिभुच का क्षित्रफल पिछली कक्षाओं में जब त्रिभुच के आधार और उंचाई दिये होते थे, तो हम उसका क्षित्रफल ग्यात करने के लिए निम्न सूत्र का प्रियोग करते थे. त्रिभुच का क्षित्रफल बराबर 1 बटे 2 गुणे आधार गुणे उंचाई. मान लीजिए, ABC एक त्रिभुच है, जिसके शीर्ष A, X1, Y1, B, X2, Y2 और C, X3, Y3 है, तो इसका क्षित्रफल निम्न सूत्र से ग्यात किया जा सकता है. त्रिभुच का क्षित्रफल बराबर 1 बटे 2 गुणन X1 इंटू Y2 रिण Y3 जमा X2 गुणन Y3 रिण Y1 जमा X3 गुणन Y1 रिण Y2 उधारन. बिन्दुओं A, एक चार, B, दो तीन और C, चार दो से बनने वाले त्रिभुच का क्षित्रफल ग्यात कीजिए. हल त्रिभुच के क्षित्रफल के सूत्र के अनुसार. त्रिभुच का क्षित्रफल बराबर एक बटे 2 गुणन X1 गुणन Y2 रिण Y3 जमा X2 गुणन Y3 रिण Y1 जमा X3 गुणन Y1 रिण Y2 उधारन. त्रिभुच का क्षित्रफल बराबर एक बटे 2, एक गुणन X3 रिण दो जमा 2 गुणन Y2 रिण 4 जमा 4 गुणन Y3 गणन करने पर हमें प्राप्त होता है. त्रिभुच का क्षित्रफल बराबर एक बटे 2 वर्ग 1 आई. क्या आप जानते हैं, फ्रांसीसी गणी तक के रेने डेकार्टेस ने निर्देशांक जयामिती का विकास किया डेकार्टेस ने अपने विचारों को 1637 में ला जियोमेट्री यानी जयामिती नामक्ती का में प्रकाशित किया सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं दूरी सूत्र इस प्रकार है A X A Y A और B X B Y B के बीच की दूरी X A रिन X B का वर्ग जमा Y A रिन Y B का वर्ग का वर्ग मोल है विभाजन सूत्र इस प्रकार है M 1 X 2 जमा M 2 X 1 बटा M 1 जमा M 2 M 1 Y 2 जमा M 2 Y 1 बटा M 1 जमा M 2 अगर अनुपात 1 बटाई 1 है तो इसके अनुसार रुपाम्तरित सूत्र होगा X 1 जमा X 2 बटा 2 Y 1 जमा Y 2 बटा 2 त्रिभुज का क्षित्रफल बटाबर 1 बटा 2 गुणन X 1 गुणन Y 2 रिन Y 3 जमा X 2 गुणन Y 3 रिन Y 1 जमा X 3 गुणन Y 1 रिन Y 2 जमा X 2 बटाई 1 बटाई 2